एक और दर्शक इस वक्त हमारे साझ जुड़े हैं उनसे हम बातचीत करते हैं हलो हलो आप हमें सुन पारें हलो हाँ जी नमस्कार जी नाम बताए मैं नमस्कार राजेश बात कर रहा हूं राजेश जी पूछी अपना सवाल मैं हाकिम साफ से बात करने थी मैं नमस्कार राजेश जी आदाब बताईए सर मेरे को हम अपनी मम्मी के लिए वो चीए था आपका चमन प्राज जेशी जो हता है माजी नार केर माजी नार केर चीए था सर मम्मी केर ठीके ठीके किदर से मिलेगा सर वो बहुत मुश्किल हो रही है मिलने दाए कहीं शीजी सा ठीक है ठीक है जब बेटा देखो थोड़ा वेट करना पड़ेगा माजी उनार केर इम्यूनिटी की दवा है और ये लोगों पता चल चुका है कि इम्यूनिटी के बगएर इस वक्त पूरी दुनिया में भारत में जिन्दा रहना मुश्किल है तो आप अपना आर्डर हमारे हैर्पलाई नंबर पर लिखवा दे बहुत जल भेड़ दे जागा इसके डिमार्ड इतनी बढ़ गई कि हम इसको तयार नहीं कर पा रहे पूरी तरह लेकिन दस पंदादे इंतिजार अगर कर सकते हैं तो कोई भी दवा मिल सकती है इस वक्त क्योंकि इमिनिटी में ये माजून आर्केर सबसे आगे है और हर शक्स ने एक खुराग खानी शुरू कर दिये जितने भी हमारे वीवर्स हैं तो आप लिखवा दिजे आपको पहुँचेगी जरूर और असली पहुँचेगी और मम्मी को क्या और जो भी घर में हैं बच्चे हैं तो आदा चमच बड़े हैं तो एक खुराग जरूर खाए इस वक्त अपनी जान बचाना बहुत जरूरी है बचेंगे तो विकास होगा तरक्की होगी नौक्री होगी और सहत होगी तो जान बचाना बहुत जरूरी तर आजधानी दिली से अशोग जी ले हमें कॉल किया है अशोग जी क्या सवाल करना चाहते हैं मैं मुझे आकिम साफ से बात करने लिए जी लेने का क्या तरीगा है देखे शिलाजीत आदा गिराम से जादा एक दिन में नहीं ले सकते है और शिलाजीत असली है इसकी पहचान शायद आपको नहों बड़ी मातरा में है कोई बात नहीं असली होनी चाहिए असली तो आधा गिराम से जादा ने ले सकते नकली तो आप अगर एक किलो भी खा ले तो कोई फाइदा नहीं हम लोग भी सलाजीत बनाते हैं और इस वक्त एक खुराद अगर आप इस लाग है महिंगी आती है ज़Аर असली सलाजीत अगर आप इस वक्त इस लाइख हैं कि एक आदा गिराम सिलाजीत रोज ले सकते हैं तो आप अपने डिफेंस यानि इम्मूनिटी बढ़ा सकते हैं जितने पड़े लोग हैं सब वो लेते हैं आदा गिराम मैं भी लेता हूँ कभी कभी हमारे हां तो खर ये बनती है तयार होती है सुलिमानी शलाजीत यनि मेरे नाम से ही बनती है लिक्विट फार्म मैं है अदा गिराम ले और दूसरे ही ले इसके बहुत फायदे हैं अगर असली है तो आप अपने परिवार को भी दे सकते हैं उम्र कितनी हैं आपकी? एक ताले साल मुझे एक सो पांच किलो वजने एक सो पांच किलो जी वजन बढ़ गया तो यह ऐसी डिटी तो बढ़ेगी यह भी पी तो आएगा फिर दिल का मरज आएगा फिर दिमाग का मरज आएगा फिर जोडों का दर्द का मरज आएगा तो देखिए संतुली ताहार खा तो किर्पिया दो रूटी खाया करें एक वक्त में इससे बहुत रहात मिलती है हर चीज़ को दूसरा क्या है कि पैदल चलना एक घंटा मेरी तरफ से आपको मुफ्त से एक घंटा जरूर चले और ठंडा पानी चोड़ दे गरम पानी पांच बार पीएं और अपनी पत्नी जो सारा लहसन और इतना ही अद्रक डाले हमारी पत्नियां बड़ी कंजूस होती है इत्ती सी अद्रक डालती है और इतना सा ही लहसन तो ये करें इससे भी आप ठीक हो सकते हैं और बाकाइदा काफी वज़न हो रहा है तो मैं नसका भी बतायता हूँ देखिए एक नमक आता है नमक जैतून ये रसायन होता है जैतून का इसको आप ले ले 100-200 ग्राम और आदा ग्राम एक ग्लास पानी में मिलाएं ये नमकीन नहीं होता है आदा ग्राम एक ग्लास पानी मिलाएं एक या दो नीबू निचोड़ें और पी लिया करें दिन में एक बार या दो बार एक ग इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए है मध्य प्रदेश से हमें कॉल किया है सफीना जी ने जी सफीना जी पूछिए अपना प्रश्म सफीना आप देखिये समझ ले नुस्के को बहुत आसान है और किड्नी में तो कितनी भी बड़ी पत्री हो निकल सकती है अगर आप समझ ले अभी मैं एक नसका बता रहा था चर्वी काटने का नमक जैतुन का नमक जैतुन सो दो सो गिराम ले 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 और एक गिलास पानी में आदा गिराम डाले और अब इसमें आपको एक या दो लीबू ने चोड़ने है ठीक है यह पी लिया करिये दिन में एक ब नब रहा पानी तो इसमें इसके बाद आप दू गिलास और पानी पीना है बस ये फरक है रह एकमत मैं नसका कितना इस्तमाल करना है किसे इस्तेमाल करना है किस ती जीज का रहाओ करना है waking में बहुत बड़ी हिक मत होती इसी को हिक मत कहते दवाएं तो आप एया जाते हैं और लेकिन उसको कितना कैसे कब इस्तमाल करना किस चीज के साथ इस्तमाल करना है ये बात एहम है तो आप ये लेंगे तो आपकी पत्री रेजा रेजा कर्चा कर्चा होके बहुत बारीक पाॉडर बनके निकल जाएगी दो टीन गिलास पानी इसलिए बता रहे हैं कि जब हम ज दवा है जाकर उसको पाउडर बनाती है और उसका पिशाप का फोर्स उसे बाहर निकाल देता है तो आप इस तरह से इस्तमाल करें आपको फाइदा मुमकिन है एक और दर्शक है हमारे साथ हलो हां जी नमस्कार जी नाम बताएं हकीम साथ से बात करनी है हूँ जी जी बताईए मैं सुन रहा हूँ कौन साथ बात कर रहा है हकीम साथ मैं बात कर रहा हूँ यहां से MP से जी जी बताईए मेरे ना प्रेट में बड़ी तकलीफ है टाइम से अच्छा क्या बता है डॉक्टर ने क्या बता है खाना खाना पच्टा नहीं है खाना उपर आता है और बड़ी तकलीफ है पेट की इधर मेरे दिक्कत है और टाइजस नहीं होता है मोशन नहीं है ठीक से आते और सकिन में भी दिक्कत है पूरी ऐलर्जी इतनी है कि मैं परेशाएं मैं तेर्ट तो साल हो गए इसको स्कराते हुई देड़ सो साल अच्छा मैं समझा देड़ सो साल उमर क्या है आपकी मेरी उमर हैगी 69 साल चा मुझसे छोटे हैं आप अच्छा देखिए एक ऐसा नस्खा भी मैं जानता हूँ जिससे आपकी बताई हुई तमाम समस्यां का निदान मुम्किन है चाहे ऐलर्जी हो चाहे अपच की प्राबलम हो चाहे कब्स हो चाहे मोशन सही नहीं आते हो चाहे खाना उपर को आता हो और चाहे मेदा खराब हो चाहे आतों में सूजन हो चाहे किड्नी में प्राबलम हो चाहे लीवर में प्राबलम हो ये बड़ा कीमती नस्खाय लेकिन ना पांच सो ग्राम लेके पाउडर बना लें और इसमें सो या डेर सो ग्राम देखिए एक फल आता है खाड़ी के मुलकों में जिसको कहते हैं सैतून इसका ओयल भी इस्तमाल होता है इसका सिर्का भी इस्तमाल होता है इसका एस्टेक निकाल लेते हैं एस्टेक मतलब रसायन जो हम नमक सैतून के नाम से जानते है आसान जबान में लेकिन इंगलिश में एस्टेक कहते हैं और हिंदी में रसायन ये सो जेट सो गराम मिल जाए आपको तो इस मेती के साथ पौडर बनाए और आधा आधा गराम वो आधा आधा चमच छोटा चाय का चमच दो या तीन बार खाएं दिन में, खाने से पहले या खाने के बाद, आप देखेंगे कि आपको ऐसा लएगा दो चार दिन में ठीक होगा, लेकिन ये पूरा खतम करना है आपको, और आप इसे इस्तमाल करेंगे तो आपकी तमाम समस्याओं का निदान मुम्किन है. एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए है, हलो, आप हमें सुन पा रहे हैं, हलो, जी, स्वागत है कारेकर में सवाल करें, जी, मेरा सवाल ये था कि मेंना शॉल्डर प्रीज हो गया है, जी तो फ्रोजन शॉल्डर कहते हैं, जी, तो अभी पीछे चाथ साल कहले मेरा सीधा ह ये था कितनी एज है आपकी? एज है, फोटिशिक्स. दी यूनानी आपको ऑपरेशन की सला नहीं देती, इस सला ये देती है कि आप जो भी जिस मौंडे में, जिस हाथ के मौंडे में आपको दर्दे, उसका इस्तेमाल भारी कामों में ना करें और वो भी कुछ दिन और इसके लिए दवा भी है और घरिलनस्था भी है घरिलनस्था गॉंसिया असली मिल जाए आपको असली लेना है आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम पानी या बगट चर्बी के दूद्ध या जूस से ले और लेकि फाइदा तो आपको शायद एक ही मेहिने में हो जाए लेकिन जो 100 ग्राम गौंड आप ले उसको खतम होने तक कए और अगर यह नहीं मिले यह नकली बहुत मिलता है असली आप ले ना कड़वा होता है काला होता है काला कोँ कहते है इसे गौंसिया भी कहते है लेकिन ब्राउन इस होता है और यह दवा ले तो दवा एक है कैपसुल टी के है टी फोर टाइगर यह सुबशा में के कैपसुल खुआ है जो भी आसानी से मिल जाए आप इस्तेमाल करें और आपका ठीक होना मुम्किन है संजे जी का कॉल इस वक्त हमारे साथ वो जुड़े हुए है कॉल आया है उसे बातचीत करते हैं संजे जी स्वावत है सवाल पूछ सकते हैं आप अलो जी सवाल पूछें आदा वो किल साव तर्जी जी मैं कहरा हूं कि मेरा बजन बहुत ज्यादा है करीबर मेरा चैनलिक नो ने और मेरी हाइड है साड़े-चार पूट जी उमर भी बता दी जी संजे जी उमर मेरी है साड़े-चार पूट जो है यह इस में यह वजन काफी है और अगर आपकी पत्नी होगो अच्छी भी हो तो उससे भी वजन हमारा बढ़ जाता तरह तरह के खाने के लाती है तो अगर मेरी बात सुन रही हैं तो मैं उनसे कहना चाहूंगा कि बहुत जाकेदार खाने ना बनाए और लिमिटेड दे इन ये इनके साथ दिश्मनी है अगर साड़े चार फिट में इतना वजन है और खाना खिलाए इने जरूर लेकिन ऐसा खाना बनाए जिसमें चर्वी इनके जिसम से निकल जाए तो उसके लिए जो खाना बनाए उसमें इतना सारा लेसन और इतनी अद्रक जरूर डाला करें तो वजन बढ़ना तो वहीं रुख जाएगा और गरम पानी अधा गिराम पानी में मिलाकर रोजाना एक नीवू के साथ पिया करें सुबा और शाम तो आपको फाइदा होना मुम्किन है एक और कॉलर है हमारे साथ हलो हलो हाँ जी स्वागत है कायकरम में नाम बताएं आपना हमारा सुमन दर्मन सुमन जे सवाल करें हाँ मतलब को पेट की समस्या के बारे में वो दवाब पूछना था पेट की समस्या हाँ क्या होता है क्या तकलीव है मतलब दर्द जजब हो जाता है दर्द हो जाता है एच कितनी है जहाँ हमारे 24 चीक अच्छा देखिए अभी बहुत कम उमर है और एक वो आता है बेल का होती है मेडिकल स्टोर उससे आप ले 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 और एक एक इसका पीस तीन चार इंच का सुबह खाली पेट खाया करें और पानी पी लिया करें और इससे आपको फायदा होना मुम्किन है किसी दवा की ज़रूत नहीं है आप इसे इस्तमाल करें फायदा उठाएं